Hi guys, I'm NishantChahar welcome back to the channel Code in 10। आज की वीडियो में बात करने वाले हैं एक क्वेश्चन के बारे में, इसका नाम है smallest number on the left. जल्दी से वीडियो को शुरू करते हैं, वीडियो को लाइक जरूर कर देना, ठीक है। टेलीग्राम चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, you can definitely join that. वहाँ पे तुम्हें नोट्स वगैरह मिल जाएंगे और कुछ भी अपडेट्स होंगे वहाँ पे तुम्हें मिल जाएंगे। अब बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं, ठीक है यार। तो तुम्हें एक एरे दे रखा है, ठीक है। अब इसमें तुम्हें एग्जैक्टली करना क्या है, तो तुम्हें ये करना है कि तुम्हें बताना है कि हर एक एलिमेंट के लेफ्ट में कौन सा नियरेस्ट स्मॉलेस्ट एलिमेंट है, ठीक है, उससे थोड़ा छोटा हो। अब अगर इस एरे को हम लेते हैं तो मैं एक बार ट्राई रन करके पहले तुम्हें दिखा देता हूँ कि कैसे आंसर आ रहा होगा, ठीक है। तो इस वाले एरे में जैसे वन से लेफ्ट में कोई भी छोटा एलिमेंट नहीं है तो इसका माइनस वन होगा, ठीक है। उसके बाद फाइव के लेफ्ट में वन है तो वन फाइव से छोटा है तो यहाँ पे वन आ जाएगा, ठीक है। तो फाइव जीरो से बड़ा है तो यहाँ पे कुछ भी नहीं होगा, वन भी जीरो से बड़ा है तो यहाँ पे फिर से माइनस वन आ जाएगा, ठीक है। Then three पे आएंगे, थ्री पे देखेंगे हम थ्री जीरो से बड़ा है तो यहाँ पे हम फिर से ज़ीरो डाल देंगे। नेक्स्ट आएगा हमारा फोर, अब थ्री हमारा फोर से छोटा है तो यहाँ पे थ्री आ जाएगा। नेक्स्ट फाइव में देखेंगे फोर, तो यहाँ पे हमारा आ जाएगा फोर। तो जो तुम्हारा आंसर आएगा वो ये आएगा, ठीक है। अभी आंसर आया कैसे हम उसकी बात करते हैं। अब इसके बाद अगर हम तुम सोचो तो ब्रूट फोर्स सॉल्यूशन इसका क्या हो सकता है। ब्रूट फोर्स सॉल्यूशन इसका डायरेक्टली हो सकता है कि हम दो लूप लगा लेंगे, ठीक है। इन दो लूप में क्या कर रहे होंगे हम, जितना भी एरिया अभी तक कवर हो रहा होगा उसमें जाके ट्रैवर्स करके देखेंगे कि अगर करंट एलिमेंट से छोटा कोई एलिमेंट है कि नहीं है। जैसे फॉर एग्जांपल हम यहाँ पे थे तो ये तुम्हारा लेफ्ट में जो एरे है, हम इसमें चेक करेंगे क्या फाइव छोटा है क्या वन छोटा है, तो इसमें कोई भी छोटा नहीं है, ठीक है। फिर हम यहाँ पे थ्री पे जाएंगे, थ्री पे चेक करेंगे इनमें से कौन सा छोटा है। अगर जीरो पहले मिल जाएगा that means हम जीरो को ऐड कर देंगे अपने आंसर में। सिमिलरली फोर पे जाएंगे तो थ्री मिल जाएगा, फाइव पे जाएंगे तो फोर मिल जाएगा। इसमें बट ये प्रॉब्लम है कि उसकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी है वो ऑर्डर ऑफ एन स्क्वायर आ जाएगी वर्स्ट केस में, क्योंकि कोई भी एक एग्जांपल ऐसा हो सकता है इसमें बस स्टार्टिंग वाला एलिमेंट है वो सबसे छोटा है, बट इसके अलावा सारे एलिमेंट्स बड़े हैं। लाइक अगर जीरो और बाकी सब एलिमेंट सेम है तो वहाँ पे तुम्हें स्मॉलेस्ट नहीं मिल रहा होगा। तो एक इसका छोटा सा एग्जांपल है। तो इसको ऑप्टिमाइज करने के लिए हम स्टैक को यूज़ करते हैं। अगर तुम सोचोगे हमें यहाँ पे क्या इन्फॉर्मेशन स्टोर करनी है, हमें बस ये इन्फॉर्मेशन स्टोर करनी है कि लास्ट में कौन सा छोटा एलिमेंट था, ठीक है। अब ऐसी कोई भी चीज़ होती है ना, जब तुम्हें छोटा चेक करना है, बड़ा चेक करना है, डिफरेंस स्टोर करना है और तुम्हें रिसेंट वाला चाहिए होता है, तो इन सारे केसेस में हम स्टैक से easily order of n time complexity कम कर सकते हैं स्टैक को यूज़ करके, राइट। तो यही यहाँ पे भी हम सेम चीज़ कर रहे होंगे। अब हम क्या करते हैं, एक स्टैक बना लेते हैं, ठीक है। हम क्या करेंगे, जब भी हम नेक्स्ट एलिमेंट में जाएंगे तो प्रीवियस एलिमेंट को पुश कर देंगे और जब तक स्टैक में से पॉप करते रहेंगे जब तक हमें उससे छोटा एलिमेंट नहीं मिल जाता। अगर और अगर स्टैक एम्प्टी है तो माइनस वन आंसर में डाल देंगे, ठीक है। एल्गोरिथम इतना सही है। तो फॉर एग्जाम्पल हम फिर से लिखना स्टार्ट करते हैं, तो फिर से हमें एरे मिल गया one five zero three four five, right. अब हमने इससे स्टार्ट किया, अब इससे पहले कुछ भी नहीं था तुम्हारे आंसर में, माइनस वन आ गया, ठीक है, हमने स्टैक में डाल दिया वन को। नेक्स्ट हम गए फाइव पे। फाइव पे हमने चेक किया कि स्टैक एम्प्टी तो नहीं है, स्टैक तो एम्प्टी नहीं है, तो बहुत बढ़िया। अब उसके बाद हम चेक करेंगे क्या जो स्टैक में जो टॉप टॉप मोस्ट एलिमेंट है उसकी जो वैल्यू है वो करंट एलिमेंट से छोटी है कि नहीं है। तुम देखोगे वन वन छोटा है तो सही है। हम क्या करेंगे, यहाँ पे वन डाल दें, वन को आंसर में डाल देंगे, इसको स्टैक पर डाल देंगे। फाइव को हमने स्टैक पर डाल दिया। हम नेक्स्ट एलिमेंट पर चले गए। नेक्स्ट एलिमेंट हमारा आ गया जीरो। अब जीरो पर हमने चेक किया फिर से कि स्टैक एम्प्टी तो नहीं है, स्टैक में दो एलिमेंट्स है तो एम्प्टी नहीं है। फिर हमने चेक किया कि जीरो तुम्हारा बड़ा है फाइव से, नहीं, तो इसको पॉप कर देंगे। फिर हम चेक करेंगे वन बड़ा है जीरो से, तो हाँ मतलब जीरो बड़ा है क्या वन से, तो हम इसको भी पॉप कर देंगे। तो हमारा स्टैक क्या हो जाएगा, एम्प्टी हो जाएगा। अब नेक्स्ट हम जाएंगे इस एलिमेंट पे और जीरो को हम पुश कर देंगे, इसके आंसर में डाल देंगे minus one, right. Next element आया हमारा थ्री, थ्री पे हम चेक करेंगे स्टैक एम्प्टी है नहीं है, ठीक है। और हम फिर चेक करेंगे टॉप क्या छोटा है इससे, हाँ है, तो आंसर में जीरो को ऐड कर देंगे। फिर थ्री को यहाँ पे पुश कर देंगे। सिमिलरली हम फोर पे आएंगे, फोर पे जाके हम चेक करेंगे क्या थ्री छोटा है फोर से, हाँ है, और स्टैक भी एम्प्टी नहीं है, यहाँ पे थ्री को ऐड कर देंगे और यहाँ पे हम कर देंगे फोर को पुश। सिमिलरली फाइव पे आएंगे, फाइव पे भी सेम चीज़ करेंगे, चेक करेंगे ये एम्प्टी तो नहीं है, नहीं है एम्प्टी, और ये मतलब छोटा है तो यहाँ पे फोर ऐड कर देंगे। तो ये तो हमारा आंसर आ जाएगा। एंड आज यू कैन सी ये आंसर और ये आंसर तुम्हारा बिल्कुल सेम है, बिकॉज इस एल्गोरिथम में अब तुम एक ही बार पूरे एरे को ट्रैवर्स कर रहे हो, तुम्हारी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी हो जाती है ऑर्डर ऑफ एन, प्लस तुम्हारी स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी भी आ जाती है ऑर्डर ऑफ एन, क्योंकि तुम यहाँ पे एक एक्स्ट्रा स्टैक यूज़ कर रहे हो, ठीक है। तुम यहाँ पे स्टैक यूज़ कर रहे हो इसलिए तुम्हारी स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी थोड़ी सी बढ़ जाती है, बट तुम्हारी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी काफ़ी ज़्यादा कम हो जाती है। इस टाइप के काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम्स होते हैं, ठीक है। अब ये वाली जो एल्गोरिथम है ना, एक और हम क्वेश्चन कर रहे होंगे इसके बाद, ग्रेटेस्ट नेक्स्ट ग्रेटेस्ट एलिमेंट या फिर राइट में ग्रेटेस्ट एलिमेंट, ये वाली एल्गोरिथम तुम्हारे स्टॉक स्पैन प्रॉब्लम्स या फिर तुम्हारे ट्रैप रेन वाटर ट्रैपिंग, ऐसे काफ़ी सारे फेमस प्रॉब्लम्स में यूज़ हो रही होती है वाली एल्गोरिथम। तो इसको अच्छे से समझ लेना, खुद ड्राई रन करके देखना मैं इसे क्यों कर रहे हैं। अब यहाँ पे मैं लेफ्ट में निकालना था, ठीक है, एलिमेंट, तो हमने इसमें लेफ्ट से स्टार्ट किया। अगर हमें राइट में निकालना होगा तो हम राइट से स्टार्ट करेंगे, ठीक है, उल्टा ट्रैवर्स करना का ट्राई करेंगे एरे को, उससे तुम्हारी एल्गोरिथम ईजी हो जाती है। तो इन सब चीज़ों का तुम्हें ध्यान रखना है। अब हम जल्दी जल्दी से इसको कोड करने पे, ठीक है। तो अब हमें क्या चाहिए था, एक तो आंसर वेक्टर चाहिए, तो वेक्टर बना लेते हैं हम आंसर का। हमें नेक्स्ट चीज़ क्या चाहिए, एक स्टैक चाहिए, तो स्टैक बना लेते हैं इंट का। अब हमें क्या करना है, फॉर लूप लिखना है एरे में ट्रैवर्स करने के लिए, तो हमने लिख दिया। अब नेक्स्ट मैंने क्या कंडीशन बताई थी, हमें जब तक पॉप करते रहना है, जब तक हमें स्मॉलेस्ट एलिमेंट नहीं नहीं मिल जाता या फिर स्टैक खाली नहीं हो जाता। जब हमें एक चीज़ कोई करनी होती है तो हम क्या करते हैं, हम यूज़ करते हैं वाइल लूप को। जब तक हमें पता नहीं कितने टाइम तक हमें लूप को रन करना, तो हम वाइल में कंडीशन डाल देते हैं। अब हम चेक करेंगे not S T dot M T. अगर तुमने स्टैक की पहली वीडियो देखी होगी तो तुम्हें समझ आ जाएगा इसका क्या मतलब है। इसका ये मतलब है कि स्टैक में चेक करते हैं एम्प्टी खाली है फिर नहीं है। अगर खाली होता है तो ट्रू रिटर्न करता है, नहीं होता तो फॉल्स रिटर्न करता है। नॉट का मतलब है कि उसका निगेशन ले लेना, तो not of false is true and not of true of is false. Next चीज़ हमें चेक करनी है एस टी डॉट टॉप की जो वैल्यू है तुम्हारी क्या वो छोटी, क्या वो बड़ी है या फिर इक्वल टू है हमारे ए ऑफ आई से। ऐसा क्यों करना है? क्योंकि हमें पॉप कर देना है अगर ऐसा है तो। अगर ऐसा नहीं है तो मतलब हमारे पास सही है, स्मॉलेस्ट एलिमेंट है। तो हम क्या करेंगे, हम चेक करेंगे if S T dot empty, अगर खाली है तो हम क्या करेंगे, हम पुश कर देंगे आंसर में अपना माइनस वन। अगर ऐसा नहीं है तो हम क्या करेंगे, आंसर में पुश कर देंगे अपना A S T dot top, top most element push कर देंगे। एंड ये करने के बाद मैंने आप बताया था कि करंट एलिमेंट को हमें स्टैक में भी पुश करना है, S T dot push A of I. ठीक है, ये हमारा कोड हो गया है, बहुत सिंपल सा कोड है। अब बस यहाँ पर रिटर्न कर देंगे आंसर को। ठीक है, अब क्या करते हैं, इसको रन करके देखते हैं। तो एज you can see जो आउटपुट था वो आ रहा है। अब इसको एक बार तुम्हें दिखा देता हूँ ड्राई रन करके कि ऐसा क्यों आ रहा है। पहले इसको सबमिट कर देते हैं ताकि हमें पता चल जाए कोई गड़बड़ तो नहीं है। एंड ये हमारा पास हो गया। ठीक है, हम क्या लेते हैं, एग्जाम्पल ले लेते हैं अपना, जो हमने अभी सबसे पहले सबमिट करके देखा था। छोटा सा देते हैं क्योंकि हमने कोड पहले समझा ही दिया। तो हम लेते हैं वन सिक्स एंड टू। ठीक है, इसका जो आंसर आना चाहिए तुम्हारा आना चाहिए minus one one and one, right. तो हमने बोला कि हमने स्टार्ट किया यहाँ से, हमने यहाँ पे अपना बना लिया स्टैक। हमने बोला अपने जब जीरो इंडेक्स पे थे वन पे, तो हम चेक करेंगे स्टैक एम्प्टी है तो कुछ नहीं करेंगे, बस सीधा सीधा माइनस वन पुश कर देंगे हमारे आंसर में, राइट। माइनस वन पुश कर देंगे और स्टैक में हम डाल देंगे वन, सॉर्टेड। अब हम नेक्स्ट एलिमेंट पे जाएंगे सिक्स पे। सिक्स पे हम चेक करेंगे स्टैक एम्प्टी है कि नहीं है, स्टैक तो एम्प्टी नहीं है। ठीक है, नेक्स्ट कंडीशन चेक करेंगे स्टैक का जो टॉप है वो क्या बड़ा है, नहीं है, तो ये हमारे यहाँ पे फॉल्स हो जाएगी कंडीशन, एक ट्रू है एक फॉल्स है, तो यहाँ पे फॉल्स आ जाएगा, तो हम इस वाइल लूप के अंदर नहीं जाएंगे। और अब उसके बाद क्या चेक करेंगे कि स्टैक एम्प्टी है, नहीं था स्टैक एम्प्टी, तो हमने क्या करा वन को पुश कर दिया और यहाँ पे हमने फिर से पुश कर दिया सिक्स को। अब नेक्स्ट हम जाएंगे अपने फिर से लास्ट एलिमेंट पे, टू पे। टू पे हम जाके चेक करेंगे कि स्टैक एम्प्टी है नहीं है, सिक्स और वन पड़े हुए हैं। ठीक है, तो हमने क्या बोला S T dot top check करो, एस टी डॉट टॉप की वैल्यू है सिक्स है, तो six is greater than two for sure, तो हम क्या करेंगे पॉप कर देंगे, तो सिक्स को यहाँ से निकाल दिया। फिर से वाइल लूप में जाएंगे, चेक करेंगे स्टैक एम्प्टी है कि नहीं है, नहीं है स्टैक एम्प्टी। फिर हम क्या करेंगे ए ऑफ आई को चेक करेंगे, तो टू क्या है तुम्हारा बड़ा है वन से, तो वाइल लूप के अंदर नहीं जाएंगे, आंसर में हम वन ऐड कर देंगे। And as you can see our answer is correct, our algorithm is working. ठीक है, तो तुम इसको खुद भी एक बार ट्राई रन करके देखना, लाइक खुद कोड करके देखना। I hope तुम्हें वीडियो पसंद आई होगी। Thank you so much for watching this video. अपने टेलीग्राम चैनल को जरूर से जाके ज्वाइन कर सकते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सब्सक्राइब कर देना चैनल को तुमने अब तक नहीं किया है तो। मिलते हैं नेक्स्ट वाले वीडियो में, तब तक के लिए।